Hello friends, welcome to my channel Toronto Diaries. चाहे आप कनाडा पे स्टडी परमिट पे आते हैं, वर्क परमिट पर आते हैं या आप डायरेक्टली पीआर लेकर आते हैं, जो हम सब की सबसे बड़ी कैनेडियन ड्रीम है वो है कनाडा में अपना एक घर लेना। अब जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि कनाडा में जो घर है वो बहुत एक्सपेंसिव हैं, एटलीस्ट 700,000 से स्टार्ट होते हैं और वो 2 मिलियन डॉलर, 3 मिलियन डॉलर्स कहीं तक भी जाते हैं। तो हमें जितना जल्दी से जल्दी हो जाए उसके लिए सेव करना शुरू करना है ताकि हम अपने घर की डाउन पेमेंट कर सकें। सो, आज हम डिस्कस करेंगे कैसे हम बेस्ट तरीके से अपने फंड्स सेव कर सकते हैं। Let's get started. आप फर्स्ट घर परचेज करने जाते हो तो आपकी जो मिनिमम डाउन पेमेंट जो आपको करनी होती है वो 5% करनी होती है। इसके अलावा आपको लॉयर की फ़ीस देनी होती है, आपको रियल एस्टेट एजेंट की फ़ीस देनी होती है, प्लस आपको अपना घर अगर आप लेते हो तो आपको उसमें कुछ फर्नीचर वगैरह भी डालना है। सो अप्रॉक्सीमेटली मान के चलो कि आपके पास 10 टू 15% की डाउन पेमेंट होनी चाहिए। सो एक बॉल पार्क फिगर लेके चलते हैं। सो लेट्स एज्यूम कि आपके पास हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। अब आप 3 महीने में या 6 महीने में तो हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स नहीं इन्वेस्ट कर पाएंगे, ये आप over the period of time करेंगे। तो अगर आप अप्रॉक्सीमेटली लेके चलते हैं कि आप 2 साल में सोचते हैं कि चलो यार 2 साल में हम हंड्रेड, हंड्रेड ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स इकट्ठे कर सकते हैं, तो आप उसको कहाँ पर डिपॉजिट करेंगे? क्या ऑप्शन है आपके पास जिसमें आपको मैक्सिमम रिटर्न मिल सकती है? सो आज हम वो डिस्कस करने वाले हैं। सो अगर आप नॉर्मल अपना फंड्स को नॉर्मल सेविंग्स अकाउंट में रखते हैं तो बैंक आपको 1 से 2% इंटरेस्ट देता है। Even high interest saving account भी यहाँ पर जो है वो 1.5 या 2% की रेंज में ही आते हैं। तो जो सबसे पहला ऑप्शन हमारे पास आता है वो है RRSP, registered retirement savings plan. So RRSP को टैक्स डेफर्ड सेविंग स्कीम भी बोला जाता है क्योंकि जब आप इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं तब आप कोई टैक्स पे नहीं करते, और जब आप इसको पैसा विड्रॉ करते हैं तब आपको टैक्स पे करना होता है। इसको हम अभी बाद में डिस्कस करेंगे। दूसरी चीज जो है वो है टैक्स फ्री सेविंग्स अकाउंट। तो इसमें जो आपकी टैक्स कटने के बाद जो इनकम आती है आप उसको इन्वेस्ट करते हो और उस इन्वेस्टमेंट पर जो भी आपको इंटरेस्ट मिलता है या जो भी आप गेन कमाते हो, कैपिटल गेन जिसको बोलते हैं, तो उसमें आपको कोई टैक्स पे नहीं करना होता। तीसरा होता है नॉन रजिस्टर्ड सेविंग्स अकाउंट। तो अगर आप अपना कंट्रीब्यूशन RRSP और TFSA का कंप्लीट कर चुके हो, पूरा कर चुके हो, तो आप नॉन रजिस्टर्ड सेविंग्स अकाउंट में पैसा सेव कर सकते हो जहां पे आपको हाई रिटर्न मिल सकती है। इसके अलावा और भी सेविंग्स प्लान के ऑप्शन हैं, जैसे आपका एजुकेशन प्रोग्राम होता है तो आप अपने बच्चों की एजुकेशन के लिए सेव कर सकते हैं। एक आपका रिटायरमेंट इनकम सेविंग्स प्लान होता है तो आप रिटायरमेंट इनकम के लिए आप उसमें सेव कर सकते हैं, और एक आपका डिसेबिलिटी प्रोग्राम होता है, और भी 2-3 और सेविंग्स प्लान होते हैं। तो जो इस वीडियो का मेन पर्पस है, जो आप पहले घर की डाउन पेमेंट के लिए पैसा सेव कर रहे हो, तो उसमें हम 3 चीज़ें डिस्कस करेंगे। वो है RRSP, TFSA and non registered savings plan. तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि आप किस किस में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो चाहे वो RRSP हो, TFSA हो या नॉन रजिस्टर्ड सेविंग्स अकाउंट हो, गवर्नमेंट ऑफ कनाडा आपको अप्रूव करता है कि आप स्टॉक्स में अपना पैसा सेव कर सकते हैं, आप म्यूचुअल फंड्स में अपना पैसा सेव कर सकते हैं, आप ETF में अपना पैसा सेव कर सकते हैं। इनको बोलते हैं एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स। ये क्या होता है? ये बेसिकली इट्स लाइक इकोनॉमी में पैसा लगाना। तो ये group of stocks, mutual funds, bonds, इन सब का ग्रुप होके आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट आप Bonds में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप ट्रस्ट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप ट्रेजरी बिल्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं और आप अपनी GIC भी ओपन कर सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट वीज़ा पे कनाडा पे आए हो तो अगर आप SDS स्ट्रीम के थ्रू आए होगे तो अगर आपको याद होगा तो आपने अपनी एक GIC ओपन करी थी। वो आपकी GIC non registered GIC थी। अगर आप अपने बैंक अकाउंट में देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो। तो हम रजिस्टर्ड GIC भी कर सकते हैं जिसमें हमें टैक्स बेनिफिट मिल सकता है जो RRSP और TFSA के अंदर आती है। जो तीन मेन पैरामीटर्स होते हैं जिसके बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं कि वेदर हमें स्टॉक में इन्वेस्ट करना है या हमें GIC में इन्वेस्ट करना है या सेविंग्स अकाउंट में इन्वेस्ट करना है, वो है रिस्क थ्रेशोल्ड कितना है, आप कितना रिस्क टॉलरेट कर सकते हो, number one thing. Second thing है कितना रिटर्न आप इन्वेस्ट कर रहे हो, तो वो रिस्क और रिटर्न का आपका वो प्रोपोर्शनेट चलता है कि अगर रिस्क हाई होगा तो रिटर्न भी हाई होगा और अगर रिस्क लो होगा तो रिटर्न भी लो होगा। उसके अलावा जो तीसरी चीज़ होती है वो है टाइम पीरियड, कि आप कितने टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो। बट अगेन इस वीडियो का मेन पर्पस है कि हमें अपने पहले घर के लिए इन्वेस्ट करना है, तो हमारा जो टाइम पीरियड है वो बहुत कम है, तो हमें अप्रॉक्सीमेटली टू ईयर्स या थ्री ईयर्स के लिए इन्वेस्ट करना है ताकि हम उसको विड्रॉ कर सकें। तो अगेन जो हम फोकस करेंगे वो हम फोकस करेंगे GICs पे, कि आप गारंटीड इन्वेस्टमेंट स्कीम्स पे सेव कर सकते हो। अब GICs में क्या क्या ऑप्शन आते हैं, तो GIC में आपके पास आता है Cashable GIC, जो आपका रिडीमेबल GIC भी बोला जाता है, और आपका एक आता है non redeemable GIC। Redeemable GIC का मतलब होता है कि इसमें कोई लॉक इन पीरियड नहीं है। आपने आज पैसा जमा कराया, आप एक महीने बाद या दस दिन बाद इसमें से पैसा विड्रॉ कर सकते हो, तो इसमें आपका इंटरेस्ट रेट कम होता है। कुछ बैंक्स आपको रिडीमेबल GIC देते हैं कि minimum lock in is three months, तो आपको 90 डेज का मिनिमम लॉक इन रखना है, बट उसके बाद आपका कोई लॉक इन नहीं है। बट द बेनिफिट इज कि जब भी आपको इमरजेंसी होती है तो आप इस फंड्स को विड्रॉ कर सकते हैं। दूसरा आपका होता है कि वो जो होता है नॉन रिडीमेबल GIC, उसमें क्या होता है कि आपको फिक्स टर्म के लिए डिपॉजिट करना है। सो लेट्स से आपको वन ईयर के लिए या आपको टू ईयर के लिए फिक्स टर्म के लिए डिपॉजिट करना है अपना पैसा, और वो आप नहीं निकाल सकते। अगर आप निकालते हैं तो वो आपको बहुत हैवी पेनल्टी चार्ज कर सकते हैं, इवन आपके प्रिंसिपल में से भी कुछ अमाउंट चार्ज हो सकता है। सो, अब हम डिस्कस करते हैं कि RRSP क्या होता है। सो, जैसा कि हम पहले बात कर चुके हैं कि RRSP को टैक्स डेफर्ड सेविंग प्लान भी बोला जाता है। सो, इसका मतलब क्या है, लेट्स से कि जो आपकी इनकम है वो हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स है तो आपका जो कंट्रीब्यूशन लिमिट होगा वो लेट्स से 18% होता है। अब आपने अगर $18,000 सेव करते हो आप RRSP में, तो जो आपकी टैक्सेबल इनकम है वो $100,000 ना होकर के $82,000 हो जाती है। तो लेट्स से आप $100,000 पे हो, आप 40% टैक्स ब्रैकेट के आसपास आ रहे हो, तो अगर आप इसमें सेव करते हो और जब आप फ्यूचर में, जब आप रिटायरमेंट के टाइम पे उसमें से पैसा विड्रॉ करने जाते हो तो आपकी इनकम कम होगी, इनकम कम होगी तो आपका टैक्स ब्रैकेट कम होगा, तो आप इसमें से टैक्स सेव कर सकते हो। तो आप 15-20% टैक्स ब्रैकेट में फॉल करेंगे। तो अब हमने बात कर लिया कि आप इसको रिटायरमेंट पे निकाल सकते हो, बट अभी तो हमें घर खरीदना है, तो हम इसको कैसे यूज करें? As per government of Canada हम अपने RRSP में से $35,000 विड्रॉ कर सकते हैं अपने फर्स्ट होम के लिए। तो लेट्स से कि आप $18,000 आपने ईयर वन में सेव किया, $18,000 आपने ईयर टू में सेव किया, तो जो आपका बैलेंस है वो $36,000 हो गया। तो आप इसमें से $35,000 विड्रॉ कर सकते हो। तो इसमें आपने कोई टैक्स नहीं दिया, तो अल्टीमेटली आपने थोड़ा पैसा सेव किया अपना और वो आप अपने घर की डाउन पेमेंट पे यूज कर सकते हो। और एक और इंपॉर्टेंट बात है कि लेट्स से कि आप भी अपने $35,000 विड्रॉ कर सकते हो और आपका जो स्पाउस है वो भी $35,000 विड्रॉ कर सकता है। तो टोटल आपने $70,000 विड्रॉ कर लिया है टैक्स फ्री। तो अगर आप सोचते हो कि आपका जो टैक्स था लेट्स से 33 या 40% स्लैब में आप फॉल करते थे, तो आप उसमें $70,000 पे एटलीस्ट 25 टू $30,000 का टैक्स पे कर चुके होते। तो वो आपको एडिशनल बेनिफिट मिल गया है फॉर द टाइम बीइंग। तो आपने फंड्स अपने घर के लिए जल्दी इकट्ठे कर लिए। और ये जो $35,000 जो आप विड्रॉ करते हो ये आपको over the period of 15 years आपको पे करना होता है। तो आप हर ईयर आपकी वो EMI की तरह होता है, तो आप हर ईयर पे कर सकते हो, अदरवाइज आप लमसम अमाउंट भी पे कर सकते हो। दूसरी चीज़ ये है कि आप इसको आप अपने घर के लिए ले सकते हो, अपार्ट फ्रॉम दैट आप इसको एजुकेशन के लिए भी विड्रॉ कर सकते हो। तो गवर्नमेंट अलाउ करती है कि आप $20,000 अपना लाइफ टाइम लर्निंग प्लान के अंतर्गत आप इसको निकाल सकते हो, तो आपको ये अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो है RRSP की, वो जैसे अगर आप जॉब अप्लाई करते हो तो बहुत सारी कंपनीज आपको देती है RRSP बेनिफिट्स। मतलब अगर आप $18,000 कंट्रीब्यूट कर रहे हो तो वो कंपनी भी आपके लिए $18,000 कंट्रीब्यूट करेगी, वो आपकी जो अमाउंट है उसको मैच करेगी। सो लेट्स से आपका पैकेज $100,000 है, जिसमें से आपने $18,000 RRSP ने सेव किए और आपकी कंपनी ने भी आपके लिए $18,000 सेव किए, तो जो आपका पैकेज है वो 100,000 नहीं रहा, वो आपका पैकेज $118,000 हो गया है। तो ये एक और बेनिफिट है जो आपको मिलता है। तो अब हम इसकी लिमिट की बात करते हैं। तो जो 2021 है उसमें आपकी जो लिमिट है वो 18% है, या मैक्सिमम अगर आपकी $27,830 तक अप्रूव्ड लिमिट है। और इसके बाद जो 2022 है, जो अब करंट फिस्कल ईयर चल रहा है, उसमें आपकी है up to twenty nine thousand two hundred and ten dollars. तो अगर आपका 18% अमाउंट 29,210 डॉलर से कम आता है तो आपको उतना सेव कर सकते हो, वरना आप 29,000 डॉलर्स तक सेव कर सकते हो। So now we will talk about tax free savings account. Tax free savings account को आपकी सैलरी से कोई मतलब नहीं होता है कि आपकी सैलरी कितना है। As a Canadian resident, citizen नहीं रेजिडेंट, तो अगर आप एक कंट्री में छः महीने से ज़्यादा रहते हो तो आप रेजिडेंट कहलाते हो, या आप उस कंट्री में टैक्स फाइल करते हो तो आप उसके रेजिडेंट कहलाते हो। सो लेट्स से कि आप कनाडा में 2021 में आए थे तो आपको 2021 के लिए सिक्स थाउजेंड डॉलर्स मिलता है। आप 2022 में भी आप कनाडा में रहे थे तो उसके लिए आपको अनदर सिक्स थाउजेंड डॉलर्स मिलता है, तो आपका कंट्रीब्यूशन लिमिट ट्वेल्व थाउजेंड डॉलर्स हो गई है। और आप 2023 में भी कनाडा में रह रहे हो, सो फर्स्ट जनवरी 2023 के बाद आपको सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स मिलते हैं। तो ये ईयर ऑन ईयर चेंज होता रहता है। तो जैसे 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 इन्फ्लेशन ऊपर नीचे जाता है, गवर्नमेंट ऑफ कनाडा इस लिमिट को बढ़ा देती है। जैसे 2016 टू 18 तक फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स था, फिर 18 टू 22 तक सिक्स थाउजेंड डॉलर्स था, और अब जो है 2023 में सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स है। और जैसे इन्फ्लेशन बढ़ रहा है इसके बहुत चांसेस हैं कि ये नेक्स्ट ईयर सेवन थाउजेंड डॉलर भी हो सकता है। तो अगर आपने अभी तक कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया है और आप 2021 में कनाडा आए हैं तो आपका तीन साल का कंट्रीब्यूशन जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 18,500 का बनता है, तो उतना आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो। बट इस पे ये वो वाली इनकम है आपकी जिस पे ऑलरेडी आपका टैक्स कट चुका है। तो अब अगर आप इस इनकम को सेव करते हैं तो जो आपको इंटरेस्ट मिलता है, सो लेट्स से आपने GIC में सेव किया, आपको 4% इंटरेस्ट मिला, तो वो जो आपको 4% इंटरेस्ट मिलेगा उस पर आपको टैक्स नहीं देना है। और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि लेट्स से कि आपने अपनी 2022 की पूरी लिमिट एग्जॉस्ट कर दी है, ठीक है, 2023 में जनवरी में आपको कुछ इमरजेंसी फंड की ज़रूरत पड़ती है, तो आपने अपने TFSA में से फाइव थाउजेंड डॉलर्स विड्रॉ करे। तो अब आपकी 2022 में लिमिट जो जीरो हो गई थी क्योंकि आप ऑलरेडी सेव कर चुके थे, बट आप अपनी बकेट में से फाइव थाउजेंड डॉलर्स निकाल चुके हैं, तो अब आप फाइव थाउजेंड डॉलर्स प्लस जो इस साल की लिमिट है सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स, तो आप टोटल इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर सेव कर सकते हो। तो आपकी जो टोटल बकेट है वो उतना ही साइज रहेगा, हर साल वो बढ़ता रहेगा, बट जो भी आप उसमें से विड्रॉ करोगे उतना आप वापस ऐड कर सकते हो। ये TFSA की सबसे ज़्यादा अच्छी बात है। इसके बाद जो तीसरा आता है वो नॉन रजिस्टर्ड सेविंग्स होती है। तो नॉन रजिस्टर्ड सेविंग, जैसे कि आपने पहले GIC करवाया था तो उसमें आपको टैक्स देना है, but the benefit is that कि उसमें आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है। अगर आप नॉर्मल सेविंग्स अकाउंट में पैसा रखते हो तो आपको एक या दो परसेंट मिलता है। तो आप बैंक में जाओ, बैंक में जाके पता करो Bonds में कितना रिस्क है, कितना रिटर्न है, ट्रेजरी बिल में कितना रिस्क है, कितना रिटर्न है, GICs में कितना रिटर्न आपको मिल रहा है। बहुत सारे बैंक्स पे बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, स्कीम चल रही होती है बीच बीच में, जैसे कि आजकल ये लूनर न्यू ईयर की स्कीम चल रही है तो बैंक्स बहुत अच्छा इंटरेस्ट रेट ऑफर कर रहे हैं। तो इस तरीके से अलग अलग स्कीम में अलग अलग ऑप्शंस आपको मिल सकते हैं। सो, अब हमारा डिस्कशन बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है, क्योंकि अब हमने RRSP डिस्कस कर लिया है, हमने TFSA डिस्कस कर लिया है, बट अभी हमें ये नहीं पता कि हमें RRSP में पहले कंट्रीब्यूट करना चाहिए या पहले TFSA में कंट्रीब्यूट करना चाहिए। तो ये हम डिस्कस करते हैं। तो जो सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात है वो है, अगर आपका एम्प्लॉयर RRSP में आपकी अमाउंट मैच करता है तो आपको RRSP में कंट्रीब्यूट करना चाहिए। दूसरी चीज, अगर आपकी इनकम फिफ्टी या सिक्सटी थाउजेंड डॉलर से कम है, मतलब आप ऑलरेडी मिनिमम टैक्स ब्रैकेट में कनाडा में फॉल कर रहे हो, इन दैट केस आपको फर्क नहीं पड़ता कि आप RRSP में सेव करो या आप TFSA में सेव करो। सो अगर आपकी इनकम जो है वो fifty to sixty thousand dollar से ऊपर है और अगर आपका एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है और आपने अभी तक अपना फर्स्ट होम नहीं परचेज किया है, जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है, तो आपको RRSP में पहले कंट्रीब्यूट करना चाहिए। लेकिन आपको मेरी बात पर बिल्कुल भरोसा नहीं करना चाहिए in the terms of I am just a guy on internet on YouTube. तो आपको अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट से, CFS से कंसल्ट करना चाहिए, आपको अपना सैलरी का ब्रेकडाउन समझना चाहिए, कितना बेनिफिट होगा आपको, और उसके अकॉर्डिंगली आपको सेव करना चाहिए। अब हम बात करते हैं step by step process to saving funds for your Canadian dream. So सबसे पहली चीज़ है कि आपको अपनी लिमिट पता होनी चाहिए कि आपकी लिमिट कितनी है। तो उसके लिए क्या करना है, आपको अपना CRA में लॉगिन करना है। अगर आपको CRA का लॉगिन नहीं पता या किसी CFA ने, अकाउंटेंट ने आपका लास्ट ईयर फाइल किया था, तो भी आप नॉर्मल CRA की वेबसाइट पे जाओ और आप वहाँ पर अपना सिन नंबर डाल के आप अपना लॉगिन क्रिएट कर सकते हो। अगर आपका एड्रेस ठीक है तो वेल एंड गुड, अगर आपका एड्रेस ठीक नहीं है तो आप अपना एड्रेस फ़ोन करके उनको एड्रेस अपडेट कर सकते हो। मैं कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जिस पे आपको फ़ोन करना है और अपना एड्रेस अपडेट करवाना है, क्योंकि वो आपको मेल भेजते हैं एक कोड जो आपको एंटर करना होता है। RRSP की लिमिट पता चल जाएगी और आपको अपनी TFSA की लिमिट भी पता चल जाएगी। उसके बाद अगर आपके ऊपर कोई भी लोन चल रहा है तो जनरली अगर आपका जो लोन का इंटरेस्ट रेट है वो सेवन परसेंट से ज़्यादा है, जैसे आपने कोई गाड़ी खरीदी है उसका लोन चल रहा है, या अगर आपके पास कोई स्टूडेंट लोन चल रहा है, कोई भी लोन चल रहा है, या पर्सनल लोन है, या क्रेडिट कार्ड की लायबिलिटीज़ हैं जो ड्यू हैं, तो पहले आप अपना लोन कंप्लीट करिए, लोन को पे ऑफ करिए, क्योंकि वो अल्टीमेटली हम बात कर रहे हैं फोर फाइव परसेंट रिटर्न की, तो ऑलरेडी अगर आप ज़्यादा पे कर रहे हो तो कोई बेनिफिट नहीं है, तो आप उसको कंप्लीट करिए। उसके बाद आपको एक अपना इमरजेंसी फंड क्रिएट करना है। सो एट अ टाइम आपके पास फाइव थाउजेंड डॉलर्स के आसपास सेव होना चाहिए इमरजेंसी फंड में, जो आप कभी भी विड्रॉ कर सकते हो। लेट्स से आपको कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है या आपको लेट्स से इंडिया जाना पड़ता है तो आपके पास फंड्स होने चाहिए। तो स्टार्ट कर सकते हो आप थ्री थाउजेंड डॉलर से और धीरे धीरे इसको आप बिल्ड कर सकते हो। तो इसको आपको कहाँ तक बिल्ड करना है? इसको आपको बिल्ड करना है कि अगर आपकी जॉब भी चली जाए या कुछ मेडिकल इमरजेंसी आती है, कुछ प्रॉब्लम आती है, तो आप at least three to four month sustain कर पाए। और अगर आप बिल्कुल रिस्क एवर्स हैं कि भैया मुझे रिस्क नहीं लेना है, तो एटलीस्ट आपको सिक्स मंथ्स का फंड सेव करना है। और इसको भी आप क्या कर सकते हो, अब आप इसको अपने नॉर्मल बैंक अकाउंट में रख सकते हो, नहीं तो आप अपने बैंक में बात कर सकते हो। आप हाई इंटरेस्ट सेविंग्स अकाउंट में रख सकते हो, आप कैशेबल GIC में कर सकते हो। तो अगर आपका कोई कैशेबल GIC है जिसमें three percent, three point five percent, four percent return है, तो आप उसमें रख सकते हो। आप किसी भी दिन इसको विड्रॉ कर सकते हो, बट ज़रूर ये जान लेना कि क्या उसमें विड्रॉ करने पे कोई पेनल्टी है, कैशेबल GIC है, नॉन रिडीमेबल GIC तो नहीं है वो, तो ये ज़रूर आप उसको पता कर लें। उसके बाद आप स्टार्ट करो अपने RRSP में या TFSA में कंट्रीब्यूट करना। एक बार आप उस लिमिट को एग्जॉस्ट कर देते हो, लेट्स से कि आपका हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स है, तो आपकी वाइफ भी कमाती है, आपका खर्चा कम है, तो आप ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स आप RRSP में सेव करते हो, आप सिक्स थाउजेंड डॉलर्स पर मंथ आप TFSA में सेव कर रहे हो, बट आपके पास कुछ और पॉकेट बचा है, आप ten, fifteen, twenty thousand dollars और सेव कर सकते हो। आप नॉन रजिस्टर्ड सेविंग्स अकाउंट में कर सकते हो। सो बेसिकली आपको टैक्स पे करना होगा, but still you can earn a good interest rate, four percent, five percent. Banks में बहुत अच्छी अच्छी स्कीम्स चलती हैं। और एक और चीज़ याद रखिएगा कि अगर आप नॉन रिडीमेबल GIC में सेव कर रहे हैं तो ये ध्यान रखना कि आपको फंड्स की ज़रूरत कब है। ऐसा ना हो कि आप जनवरी में इन्वेस्ट कर रहे हो, एक साल के लिए ब्लॉक कर रहे हो अपने फंड को और आपको जुलाई में घर खरीदना हो। सो आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो। Please like and subscribe to my channel. मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेशन शेयर करता रहता हूँ जो अगर आप स्टडी परमिट पर हैं, वर्क परमिट पर हैं या आप पीआर पर हैं, आपको कनाडा सेटलमेंट में हेल्प करता है। Thanks for watching, have a good one, bye bye.